सर आप हमें बताएँ जो right to health bill आ रहा है इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहूँगा कि ये विसंगतियों से भरपूर है। इसके प्रावधान कतई ना तो जनता के हित में है, ना डॉक्टर्स के हित में है, ना सरकार के हित में है। इस bill के लिए हमने शुरू से ही ये आवेदन किया हुआ है सरकार के समक्ष कि डॉक्टरों के सलाह के बिना बनाया गया bill है तो इसका कोई औचित्य बनता ही नहीं है।
तो सर जनता के हित में कैसे नहीं है? जैसे जनता अगर निःशुल्क इलाज मिल जाएगा उनको और क्या चाहिए?
नहीं, जनता परेशान होगी। इसमें डॉक्टर्स और जनता के बीच का जो रिश्ता है उसकी खाई बढ़ेगी, कम नहीं होगी। तो एक दर से दूसरे दर पे भटकने की संभावना बनेगी जनता की। ये ऐसी गलत सोच है। ये मैं आपको फिर बता रहा हूँ, ये राजनीतिक शगुफा है जो चिकित्सक के कंधे पे रख के चलाया जा रहा है। ये कतई मंजूर नहीं है और सरकार को अब भी मौका है कि चेत जाए और इसको वापस ले।
2023 के चुनाव को देखते हुए कभी ये bill तो नहीं लाया जा रहा, आपको क्या लगता है इसके बारे में?
मैं तो कह ही रहा हूँ कि राजनीतिक शगुफा है। ये ये डेफिनेटली चुनावी बिगुल है और ये लॉलीपॉप है और इसमें डॉक्टर्स इतने बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, सत्तर परसेंट जो है निजी चिकित्सक बेड जो हैं वो डील करते हैं, जो ऑक्यूपेंसी रहती है उसको आप दरकिनार नहीं कर सकते। और आप, आप private hospitals पे ये थोप करके right to health जो कि प्रावधान वैसे भी है, सुप्रीम कोर्ट में है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से गाइडलाइंस हैं, आप उनको लेकर नहीं आए। आप अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को दुरुस्त कीजिए, आप अपने मेडिकल कॉलेजेस जो रिक्त स्थान है उनको भरिए, आपके आरएमओ के पद खाली पड़े हैं उनको भरिए, उससे आप अपनी चिकित्सा मजबूत किए। आप उसको तो कर नहीं रहे हैं और एक ये डाइवर्जन टेक्निक आप अपना रहे हैं।
तो आपका कहने का मतलब है कि जो गवर्नमेंट का ढांचा है, पहले आप चाहते हैं कि गवर्नमेंट अपना ढांचा सुधारे फिर बाद में प्राइवेट्स को कहे।
बिल्कुल उसको सुदृढ़ करे और जो इंफ्रास्ट्रक्चर मेडिकल ये जो प्राइवेट चिकित्सक अपने बलबूते पर लाए हैं, इतना खर्चा करके करोड़ों रुपए की मशीन्स लाए हैं, इतने अच्छे हॉस्पिटल्स, वो इतनी अच्छी चिकित्सा सुविधा दे रहे हैं। आप ये देखिए, राजस्थान आज भी सबसे कम पैसों में सबसे अच्छा इलाज निजी चिकित्सा के रूप में दे रहा है। आप चारों तरफ नज़र उठाइए, चाहे गुड़गांव हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे हरियाणा हो, चाहे मध्य प्रदेश हो और गुजरात हो, सबके मामलों में हमारा राजस्थान सबसे ऊपर बैठता है। और राजस्थान की सेवाएं इतनी हैं कि इन सब प्रदेशों से राजस्थान में लोग चिकित्सा कराने आते हैं। कहीं ऐसा ना हो कि यहाँ के चिकित्सक बल्कि पलायन करने लग जाएं।
तो सर आप बताएँ एक हमें चीज़ कि अगर ये right to health पारित हो जाता है आज, तो जैसे निःशुल्क इलाज के लिए तो जो इतने खर्चे होते हैं, तनख्वाह होती हैं, हॉस्पिटल के अलग भी खर्चे होते हैं, तो वो कैसे निकाल पाएगी?
उसको पुनर्भरण के लिए निजी चिकित्सालय को कोई व्यवस्था नहीं दी गई है। पर सबसे बड़ी बात यह है कि इसके जो प्रारूप है वो बिल्कुल ही उसमें इतनी खामियां हैं कि जितनी खामियां गिनाई जाएं कम है। सरकार को बार-बार कहने के बावजूद सरकार ने इस बात पे मुख्यमंत्री जी ने, माननीय मुख्यमंत्री जी ने मंशा दिखाई थी, परंतु जो उन्होंने कहा उसकी कहीं ना कहीं अवमानना हुई है और उस लिए ये परिस्थिति बनी है।
तो आपको क्या लगता है किनके द्वारा हुई होगी ये? हेल्थ मिनिस्टर के द्वारा हुई होगी या किनके अधिकारियों के द्वारा हुई है ये?
ये जो भी है, पर उनका मैसेज परकोलेट नहीं हुआ ढंग से और उसकी वजह से ये जो है इस स्थिति में आज चिकित्सा समुदाय खड़ा है जो आप देख रहे हैं माहौल।